दोस्तों, वर्किंग हो या होम मेकर, साड़ियाँ तो हम सभी के पास में होती ही हैं, लेकिन उनमें से कुछ साड़ियाँ ऐसी होती हैं जो या तो हम बहुत पहन पहन करके हमारा मन भर जाता है, या फिर वो थोड़ी बहुत कट फट जाती हैं, या फिर ऐसी होती हैं जिनको आउट ऑफ फैशन हो गई हैं या अब मन नहीं करता। इस तरह की साड़ियाँ हमारे पास हमेशा ऐसे ही रखी रहती हैं। तो वो रखे रखे क्या होता है ना, वो साड़ी गलने लगती है और वो फिर किसी के यूज़ में नहीं आती है। तो मेरे पास भी इस तरह की काफ़ी सारी साड़ियाँ हैं जो मैंने पहले पहनी हैं, लेकिन अब उनको पहनने का मन नहीं करता है। तो उनमें से एक साड़ी का आज मैं बनाने जा रही हूँ घर के लिए कुछ बहुत ही खूबसूरत से आइटम। और कौन सी साड़ी है पहले मैं दिखा देती हूँ और साइड में फ़ोटो भी लगा दूँगी आपके लिए कि उसको मैंने कहाँ मतलब कितना पहना है। उसका लुक जो है वो पूरा साड़ी का आ जाएगा। बहरहाल ये है वो साड़ी, ये है गढ़वाल कॉटन साड़ी है। साड़ी बहुत खूबसूरत है, मुझे बहुत पसंद है, लेकिन इसको मैं अब नहीं पहनती हूँ और रखे रखे ख़राब हो जाए उससे बेहतर मैंने सोचा कि इसका यूज़ कर लूँ। तो चलो देखते हैं इससे क्या बनाएंगे। फॉल जो है वो मैंने निकाल ली है। पूरी साड़ी जो है वो कुछ इस तरीके से है कि इसमें ये पोर्शन अलग है, ये पोर्शन अलग है और नीचे का पोर्शन जो है वो अलग है, है ना। तो इससे हमारी डिफरेंट डिफरेंट सी चीज़ें बनेंगी और कोई भी चीज़ ऐसी नहीं लगेगी कि हमने साड़ी से बनाई है। पहले प्रोजेक्ट के लिए मैंने साड़ी को लंबाई में स्प्रेड कर लिया है और 71 इसकी लेंथ रखी है और 17 इसकी विड्थ रखी है। इतना विड्थ रख करके मैंने बाकी पर निशान लगा दिया है और इसको मैं कट कर लूँगी। कट करने के बाद में मुझे एक लंबी पट्टी मिल गई है जिसमें एक साइड में पतला बॉर्डर है, तो दूसरे साइड का बॉर्डर भी मैंने निकाल लिया और इस तरीके से फोल्ड करते हुए पूरे लंबाई में मैं इस बॉर्डर को स्टिच कर लूँगी। जैसे यहाँ पर आप देख सकते हैं एक लाइन छूटी हुई है, ऐसे ही ये ग्रीन वाली लाइन को छोड़ते हुए इधर के साइड में मैं जो बॉर्डर है मैंने अलग से नीचे से कट किया था पट्टी का, उसको मैंने यहाँ पर सिल दिया है। अब इसमें ऐसे इस तरीके से किनारे बनाते हुए मैं इसके चारों तरफ बॉर्डर लगा दूंगी। दो तरफ तो सिंपल तरीके से लगाया है और दो तरफ हम बनाएंगे किनारी। इसको इस तरीके से पहले कपड़े को मैंने तिरछा काट लिया, जब बॉर्डर आएगा इसमें किनारी बनानी होगी तो, और फिर उसके बाद में अंदर के साइड में फोल्ड करके ये बॉर्डर बहुत अच्छा बन जाएगा हमारा।
ये कॉर्नर बनाना इस तरीके से बहुत आसान होता है। मैंने चारों तरफ इसी तरीके से कॉर्नर बनाए हैं। चाहें तो पूरे लंबे बॉर्डर को एक साथ लगा करके फिर बाद में कॉर्नर बना सकते हैं। मैंने इसके लिए छोटी-छोटी पट्टियाँ कट कर ली थी, जितनी बड़ी मुझे चाहिए थी तो उस हिसाब से मैंने इसमें इस तरीके से बॉर्डर लगा दिया और किनारी फोल्ड कर ली। बस इतना ध्यान रखना है, पहले इसको मोड़ लेना है और फिर सिलाई लगा देनी है। चाहे तो पिन लगा करके फिर सिलाई लगा सकते हैं। मैंने चारों तरफ ये बॉर्डर लगा दिया और अब लिया है मैंने एक और फैब्रिक जो कि मैं लाइनिंग के लिए यूज़ करूँगी। तो इस फैब्रिक को मैं बिल्कुल इतना ही लंबा रखा है जितना मेरा मेन फैब्रिक था। तो इसको नीचे रखा और दोनों को अंदर के साइड में देखिए, ऊपर वाला तो ऐसे ही रखूँगी क्योंकि इस पर हमने बॉर्डर लगाया हुआ है। नीचे वाले कपड़े को अंदर के साइड में फोल्ड करते हुए चारों तरफ से मैं सिलाई लगा लूँगी। हमारी सिलाई में बिल्कुल भी झोल ना पड़े, कपड़ा एक दूसरे के साथ में खिंचे ना या ढीला ना रहे, उसके लिए जो सिलाई वाली पिन्स आती हैं या क्लिप्स आते हैं उनका यूज़ किया जा सकता है।
Three hours later.
मेरा ये बहुत ही खूबसूरत सा रनर बन करके तैयार हो गया है और मेरे पास कोई भी इस कलर का रनर नहीं था जो मैं रूटीन में बिछा सकूँ, तो फाइनली ये मेरे पास बन करके तैयार हो गया, मिल गया मुझे एक रनर। और इस तरह के रनर अगर मैं मार्केट में देख रही हूँ या ऑनलाइन देख रही हूँ, ये 500 से कम का नहीं है, जो कि बिल्कुल फ्री में बन गया मेरी एक पुरानी साड़ी से। और कलर भी एग्जैक्ट मैंने वही ढूंढा जो मेरे <laughs> लिविंग एरिया की थीम है। इसमें बैक साइड में मैंने इस तरीके से ये लाइनिंग लगाई है और बहुत अच्छी फिनिशिंग आई है, आपको दिखाऊं मैं पास से देखिए, बाकी आपको स्प्रेड करके दिखाती हूँ कितना अच्छा लुक आया है। और लास्ट में ना इसके ऊपर आयरन मैंने कर दी थी, प्रेस करने से क्या हुआ ना थोड़ा अच्छा हो गया है, इसके एजेस जो है ना वो शार्प हो गए हैं। अब साड़ी के ब्लू पार्ट से बनाते हैं एक और खूबसूरत सा प्रोजेक्ट, जिसके लिए मैंने फैब्रिक तो ले लिया है। इसकी लेंथ और विड्थ मैंने रखी है थर्टी फोर बाय एटीन। तो जितना बड़ा मैंने मेन फैब्रिक लिया है उतना ही बड़ा मैंने लाइनिंग का पीस भी कट कर लिया है, यानी कि बैक साइड में जो हम लगाएंगे वो। आप चाहें तो इसके बीच में कोई फोम शीट लगा सकते हैं, कोई आटा बैग वगैरह लगा सकते हैं, लेकिन मुझे कड़कड़ इस वाले प्रोजेक्ट में पसंद नहीं, इसलिए मैंने इसको ऐसे ही रखा है। इसके चारों तरफ लगा दी मैंने सिलाई, जिससे कि लाइनिंग और मेन फैब्रिक हमारा जो है वो एक साथ जुड़ जाए।
और अब दो फैब्रिक और लिए हैं मैंने, दोनों की ही लेंथ और विड्थ रखी है टेन टेन बाय एटीन। तो ये लेने के बाद में मैंने क्या करना है, दो फैब्रिक ये देखिए एक जैसे ही लिए हैं, इनको बराबर में इस तरीके से फोल्ड कर लूँगी। आप चाहें तो बैक साइड में कोई लाइनिंग लगा सकते हैं, मैंने पूरा चौड़ा फैब्रिक लेकर के उसी को डबल फोल्ड कर दिया है। और अब उसके बराबर की ली है एक पट्टी इस तरीके से, इस पट्टी को ऊपर के साइड में इस तरीके से सिल देंगे और फिर बैक साइड में भी फोल्ड कर देंगे। तो फोल्ड करने के बाद में उसको एक साइड में रख देंगे। ये देखिए, ये मैंने ले लिया है मैं मेन फैब्रिक जिसमें मैंने सिलाई लगाई थी। अब ये पट्टी लगा दी ना, जो छोटा वाला पोर्शन था उसके ऊपर पट्टी लगा करके मैंने इसके एक किनारे पर रखी है। अब इनको दोनों के साइड से हम सिलाई लगा देंगे। अब देखिए, एक तो मैंने लगा दी इस साइड में रख करके सिलाई तीन तरफ से, एक रख दी है मैंने इस साइड में और तीन तरफ से मैंने सिलाई लगा दी है, यानी कि नीचे लंबाई में और चौड़ाई में छोटे छोटे पोर्शन। इसके बाद में मैंने ली हैं दो लंबी पट्टियाँ लगभग दो इंच की और दोनों साइड में रख लेनी है हमें और इसके भी सिलाई लगानी है। लेकिन उससे पहले मैंने यहाँ पर दो मतलब थोड़ा थोड़ा सा गैप देते हुए पॉकेट्स में सिलाई लगा दी है, क्योंकि हमने पूरा लंबा फैब्रिक लिया था ना, तो उसमें मैंने क्या किया, इस तरीके से बीच में सिलाई लगाई है सिर्फ, और मेरी ये पॉकेट्स बन गई तीन, तीन एक साइड में बनी है और तीन दूसरे साइड में बनी है। और जो लंबी पट्टियाँ ली थी उससे हमने किनारी मोड़ ली है। तो चारों तरफ से मैंने किनारी लगाई है इसमें, और किनारी लगाने के बाद में बैक साइड से ये कुछ इस तरीके से दिख रहा है और ये आगे से तो बहुत ही खूबसूरत लग ही रहा है। ये देखिए, ये मैंने बनाया है अपने माइक्रोवेव के ऊपर कवर करने के लिए। माइक्रोवेव के ऊपर मैं थोड़े से डेकोर पीस वगैरह रखती हूँ तो स्क्रैचेस वगैरह ना पड़ जाएं, इसलिए मैंने इसके ऊपर कवर बनाया है। और साथ में ही यहाँ पर बनाई है मैंने पॉकेट्स दोनों साइड के लिए, जिससे कि अगर कोई पेपर वगैरह या कॉइन्स वगैरह या कुछ ऐसी ज़रूरी चीज़ें जो आपको इधर उधर रखने में अच्छा नहीं लगता, वो पॉकेट्स में रखी जा सकती हैं।
कवर तो बहुत ही प्यारा बना है, ऊपर से इसका कलर जो कि इसको और खूबसूरत दिखा रहा है। मैंने पाइपिंग वगैरह लगा दी है साइड में, ये दो हमारी जो पॉकेट लगी हैं इस साइड में भी और इस साइड में भी, तो इससे ये बेनिफिट है कोई भी छोटे मोटे पेपर या कुछ भी जो ज़रूरी चीज़ें रखनी चाहें आप, वो इसमें आसानी से रखी जा सकती हैं। अच्छा, यहाँ पर मैंने इसको इतना लंबा बनाया है कि ये माइक्रोवेव के ऊपर तो आ ही सकता है, फ्रिज के ऊपर भी आ सकता है। जो नॉर्मल साइज़ का फ्रिज होता है ना, उस पर आसानी से आ जाएगा ये।
इस खूबसूरत प्रोजेक्ट के बाद में बारी है एक और प्रोजेक्ट की जो भी बनाएंगे बहुत अच्छे से। तो इसके लिए मैंने जो फैब्रिक के दो पीसेस लिए हैं मेन फैब्रिक के, और लेंथ और विड्थ रखी है मैंने इसकी फोर्टीन बाय नाइनटीन। तो इतना बड़ा मैंने दो फैब्रिक लिए हैं और इतने ही बड़े सेम उसी साइज़ के मैंने लिए हैं लाइनिंग के फैब्रिक, यानी कि जो बैक साइड में लगाएंगे। अच्छा, अब इसमें एक ऑप्शन बीच में आ जाता है
लाइनिंग से पहले अगर आप चाहें तो इसमें राइस बैग, आटा बैग, कोई प्लास्टिक शीट भी लगा सकते हैं, बुकरम वगैरह लगाना चाहें वो भी लगा सकते हैं। मैं इस प्रोजेक्ट को फ्रीक्वेंटली वॉश करने वाली हूँ, इसलिए मैंने इसको एज इट इज़ ही छोड़ा है। तो आपको मैं कहूँगी कि अगर आप लगाना चाहें तो लगा सकते हैं। तो ये लगाने के बाद में मैंने ली है एक पट्टी जो कि दो इंच की है और इसके बैक साइड में मैंने इस पट्टी को सिल दिया। अब फ्रंट में मैं इसको इस तरीके से फोल्ड कर दूंगी और एक और सिलाई लगा दूंगी। तो तीनों कपड़ों को एक साथ सिला था, तो देखिए यहाँ पर पट्टी लग गई। सेम ऐसी ही पट्टी मैंने इस साइड में भी लगा ली है। अब दो साइड में और पट्टी लगानी है, लेकिन इसमें हमें किनारी को ट्रायंगल में बनाना है। तो उसके लिए देखिए मैंने क्या किया, इधर से थोड़ा सा फैब्रिक ले करके मैंने इस साइड में रखा और फिर सिलाई लगाई थी। आप देख रहे हैं, इस तरीके से लगा के अब इसको थोड़ा सा ट्रायंगल करके फोल्ड करेंगे और फिर डबल फोल्ड करेंगे। यानी कि जब इसको मोड़ेंगे तो यहाँ इस साइड से हमें थोड़ा सा कॉर्नर बना लेना है और फिर इस कॉर्नर के ऊपर रखते हुए सिलाई करेंगे। तो देखिए मैंने इनको दोनों को सिल लिया है एक तरह से और सिलने के बाद में इसके ऊपर कर रही हूँ आयरन। करने से इसमें एक अच्छी सी फिनिशिंग आ गई और इसके एजेस जो हैं वो भी इसके निकल आए हैं, मतलब कि जो एजेस थे वो दब गए हैं, तो अच्छा लग रहा है, अब फिनिशिंग आ गई है। तो अब देखिए मैंने रनर तो बना लिया था, लेकिन जब मैंने प्लेसमेंट भी बना लिए दो, तो ये अब एक सेट लग रहा है। अभी हालांकि मैंने दो ही बनाए हैं, सोच रही हूँ बाद में दो और बना लूँगी, तो मेरा चार का पूरा सेट बन जाएगा। और ये पूरा एक खूबसूरत सा सेट बन गया है जो बिल्कुल और बिल्कुल रेडीमेड लग रहा है। कहीं से कोई भी ऐसा जज नहीं कर पाएगा इसको देख करके कि हमने ये रेडीमेड नहीं लिया है, घर पर बनाया है। आपको कैसा लगा मुझे बताइएगा ज़रूर।
तो ये था आज का वीडियो, उम्मीद करती हूँ कि आपके लिए ज़रूर हेल्पफुल रहा होगा। कौन सा प्रोजेक्ट आपको पसंद आया वो मुझे कमेंट बॉक्स में लिखिएगा। वीडियो कहीं पर भी हेल्पफुल लगा या कुछ भी पसंद आया तो लाइक ज़रूर कीजिएगा। Thank you so much for watching. मैं आपसे जल्दी मिलूंगी एक नए और इंटरेस्टिंग वीडियो में। तब तक के लिए बी हैप्पी, बी एक्टिव, अपना ख्याल रखिए और मस्त रहिए। Bye bye.